सो गाइस, जब vet कॉइन या फिर vechain coin का इस समय सबसे ज्यादा बुरा हाल चल रहा है। पिछले एक से डेढ़ साल में कॉइन जो है डेढ़ रुपए से ढाई रुपए के बीच में सर्वाइव कर रहा है। क्या होगा इसका फ्यूचर, कब ये पंप करेगा, कितना प्राइस मैक्सिमम ये जा सकता है और आने वाला फ्यूचर इसका अच्छा है या बुरा है। और यहां पर कुछ बड़ी अनाउंसमेंट आ गई है जो कि रिसेंट में vechain को सबसे बड़ा पंप दे सकती है। अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आपको सबसे ज्यादा खुशी मिलने वाली है। तो शुरुआत से एंड तक वीडियो जरूर देखना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, क्योंकि बेस्ट वीडियोस मैं देते रहता हूं। स्टार्ट करते हैं वीडियो। हे हेलो दोस्तों, मैं आपका शिवम सिंह स्वागत करता हूं हमारे चैनल जहां पर आज हम लोग बात करने वाले हैं vechain coin के बारे में। अब इस कॉइन का पिछले एक से डेढ़ साल का अगर प्राइस देखें तो ऑलमोस्ट बिल्कुल स्टेबल हो गया है, लाइक यू एस डी टी के समान, जैसे कि ये बिल्कुल स्टेबल करेंसी बन चुका है। अब कॉइन जो है ऑलमोस्ट दो रुपए ढाई रुपए तक जाता है, फिर से एक रुपए पचहत्तर पैसे आ जाता है और कहीं ना कहीं एक साठ जाता है, बहुत बड़ा न्यूज आने पर फिर से रिकवरी करके वहां पहुंच जाता है। काफी लोगों ने शॉर्ट टर्म पे अच्छा पैसा कमाया है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने दस रुपए, आठ रुपए, छह रुपए, चार रुपए के वैल्यू से इस कॉइन को परचेस किया है। कहीं ना कहीं मैं भी उसमें से एक हूं और हम सब चाहते हैं कि कॉइन जो है एटलीस्ट अपनी ऑलमोस्ट जो वैल्यू पे था वहां पे टच हो जाए, क्योंकि हर एक क्रैश पे जब ये कॉइन बारह रुपए का था उस समय जो है आठ रुपए सबसे बड़ी वैल्यू थी, एक डीप था, वहां पे लोगों ने इसको परचेस किया। अब यहां पर सिचुएशन ऐसा है कि आने वाला टाइम क्या होने वाला है। इस समय जो सिचुएशन चल रही है कहीं ना कहीं ग्लोबल की भी और crypto मार्केट की भी और स्टॉक एक्सचेंजेस की ऑलमोस्ट सबकी सेम है। यहां पर चीजें जो है निगेटिविटी में उसके बाद फैली जब से बाइनेंस और एफ टी एक्स का मसला हुआ। बट अच्छी बात यह है कि vechain जो है अपना proof of authority two point o, जिसका काफी सालों से काम चल रहा है, वो लॉन्च करने जा रहा है। और लॉन्च जो कर रहा है वो कर रहा है सत्रह नवंबर को। अब यहां पर ये लॉन्च का जो है, यहां पर आपको vechain जो है एक अच्छा ठीक ठाक सा पंप आपको देखने को मिलेगा। पहले ही मैं अपडेट कर रहा हूं, कहीं ना कहीं आप अगर इन्वेस्टर हैं तो आपको खुशी हो सकती है, क्योंकि इस चीज का सब लोग वेट कर रहे हैं। यहां पर जो इंप्रूवमेंट्स होने वाली है इसके बाद, अब यहां पर ये proof of authority two point o करने क्या वाला है, यहां पर कुछ मेजर अपडेट जो है vechain ने किए हैं जो कि कहीं ना कहीं इजी करने वाले काम को, लाइक सॉल्व ट्रेड्स ऑफ करने वाला है, greatly improve chain security, data quality guarantee finality and enable global sustainability and objectives. ऐसे कुछ चीजें हैं जो कि ये कॉइन जो है इजी करने वाला है। इस अपडेट का जिसका इंतजार कर रहे थे तो कहीं ना कहीं इंपैक्ट जो है वीथॉर कॉइन पे ही पड़ने वाला है और साथ में vechain पे भी पड़ने वाला है। बट एक्चुअली में अगर देखा जाए कि ये कॉइन पंप कब करेगा, अब सिचुएशन जो है इस साल के एंड तक शायद अच्छी हो सकती है और कहीं ना कहीं अगर फेब्रुवरी तक आते आते तक मार्केट जो है स्टेबल सिचुएशन, मतलब कि कोई पॉजिटिव या निगेटिव न्यूज नहीं आती है, तो कहीं ना कहीं जो है एक नेचुरल जो इंपैक्ट है मार्केट में दिखने लगेगा, जहां पर कॉइन जो है धीरे धीरे ही सही, किसी को पता नहीं चलेगा, बट धीरे धीरे मार्केट जो है रिकवरी करने लगा है। उसके बाद जो है ये चीज ऐसा नहीं होता है कि डायरेक्टली, जैसे अभी हाल ही में हुआ था दस पंद्रह दिन पहले कि इथेरियम जो है डायरेक्ट पंप करने लगा, बिटकॉइन पंप करने लगा और लोगों को लगा कि अगला बुल रन आ गया।
चीजें चीजें जो है ऐसे नहीं संभलती हैं, चीजें जो है पता ही नहीं चलता है कि कब स्टेबल हो रहा है मार्केट। तो धीरे धीरे एक दो एक दो परसेंट करते करते जो है दो चार महीने लगेंगे, उसके बाद जो है जब निगेटिव न्यूज आना बंद हो जाएगी उसके बाद से ही crypto में आपको एक अच्छा चीज देखने को मिलेगा। और सेकेंडली सबसे जो बड़ी चीज है रेगुलेशन, जिसके कारण बात अटका हुआ है, और रशिया और यूक्रेन का वॉर जिसको बोल बोल के हम सब थक गए, बट वो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। ऊपर से पूरा यूरोप उसके पीछे घुस चुका है। अब जब तक ये दो चीज क्लियर नहीं होती है, सबसे पहले ये वॉर और उसके बाद ये रेगुलेशंस, तब तक चीजें ठीक नहीं होगी। और कहीं ना कहीं इसका इंपैक्ट स्टॉक एक्सचेंजेस पे, स्टॉक मार्केट पे और साथ में crypto मार्केट पे और ग्लोबल प्राइजेस और करेंसीज पे भी पड़ रहा है। तो ये चीज को आपको समझना होगा। तो किसी भी हाइप पे आपको जाने की जरूरत नहीं है। हर कॉइन इस समय ड्रॉप हो रहा है और जब भी आपको बिटकॉइन जाते दिखेगा तो सारे अल्ट कॉइन उसके पीछे भागते दिखेंगे। होप आपको इस वीडियो ने जरा सी इंफॉर्मेशन दी है दी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपको लग रहा है ऐसी वीडियो हमें देखना है तो, एंड अगर आपको लग रहा है ये वीडियो किसी भूले भटके की हेल्प कर सकता है तो उसके साथ शेयर जरूर करना है। Thanks for watching this video and keep smile.